बेसिक साइकोलॉजिकल टिप्स के लिए Psychology With Ajit को सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन पर क्लिक कर लीजिए।
दोस्तों, stress का कारण चाहे कुछ भी हो, वो किसी भी पर्सन को इमोशनली या फिज़िकली वीक बनाता है। तो सबसे ज़रूरी बात ये होती है कि हम किसी भी तरह उस stress को कम कर सकें या उसको दूर कर सकें। दोस्तों, इस वीडियो में हम जानेंगे कि उस stress को हम कम करने के लिए क्या-क्या उपाय अपना सकते हैं, क्या-क्या ऐसे स्ट्रेटजीज़ हैं जो हम अपना के अपने stress को कम कर सकते हैं। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अजीत कुमार और स्वागत है आप सबका मेरे चैनल Psychology With Ajit में। दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि ऐसे कौन से तरीके हैं जिनको हम अपना के अपने stress को कम कर सकते हैं और अपने बिहेवियर को और अच्छा बना सकते हैं और अपने प्रॉब्लम को अच्छे से सॉल्व कर सकते हैं। तो आइए जानते हैं उस उन तरीकों को, ऐसे कौन से तरीके हैं जिनको हम अपना जिनको हम अपना सकते हैं। दोस्तों, अगर आप आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है और वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि ऐसे ही वीडियोस आपको यहाँ मिलती रहती है। और भी सारी वीडियोस हैं, आप मेरे चैनल पर जाके उस वीडियोस को देख सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो को कि अपने stress को हम कैसे कम कर सकते हैं, ऐसे कौन से स्ट्रेटजीज़ हैं, ऐसे कौन से तरीके हैं, ऐसे कौन से नियम हैं, ऐसे कौन से रास्ते हैं जिनको अपना के हम अपने stress को कम कर सकते हैं और अपने माइंड को रिलैक्स कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं बिना किसी देरी के। दोस्तों, पहला जो तरीका है अपने stress को कम करने का वो है कन्फ्रंटेशनल कोपिंग। कन्फ्रंटेशनल कोपिंग मतलब कि हम जो भी प्रॉब्लम हमारे सामने है हम उसका सामने खड़े होकर उसका फेस करें। यानी कि हिंदी में अगर उसका बात करें तो समायोजी व्यवहार। समायोजी व्यवहार मतलब हम किसी भी प्रॉब्लम को उसके सामने खड़े होकर उसका फेस करते हैं। एक छोटा सा एग्जांपल लेके समझते हैं। आप किसी कंपनी में जॉब कर रहे हैं, आपके ऊपर कोई अधिकारी है, आपको किसी बात पर सुना देता है और आपको नौकरी से निकालने की धमकी देता है। उस समय आपका बिहेवियर क्या होगा? आप उससे आप उससे विश्वास दिलाएंगे कि नहीं, उसकी मेरी गलती नहीं थी, या फिर आप उससे ये कहेंगे कि मेरी जो गलती थी आप मुझे बताइए। आप उस समय क्या कर रहे हैं? आप अपने प्रॉब्लम को फेस कर रहे हैं। इसमें दो चीज़ें हो सकती हैं, या तो आप उस चीज़ को मान लें और अपनी गलती स्वीकार कर लें, या आप उस गलती को एक्सेप्ट करने से पहले उसको उनसे पूछें कि मेरी गलती क्या थी। दोस्तों, रिसर्च में साबित हुआ है कि जो लोग अवॉइडेंस करते हैं किसी भी प्रॉब्लम का, वो कुछ पल के लिए, उस पल के लिए तो उस प्रॉब्लम से दूर हट जाते हैं, लेकिन उनके अंदर जो कॉन्फिडेंस लेवल है वो कम हो जाता है किसी भी प्रॉब्लम को सॉल्व करने का। और जो लोग अपने प्रॉब्लम को सॉल्व करते हैं, उसके सामने खड़े होके उस प्रॉब्लम को फेस करते हैं, उनका जो कॉन्फिडेंस लेवल है वो और बढ़ जाता है और फ्यूचर में प्रॉब्लम को सॉल्व करने का जो उनका जो परसेंटेज है, उनका जो प्रोबेबिलिटी है वो और अधिक बढ़ जाता है इन कंपैरिजन टू जो लोग अवॉइडेंस का अवॉइडेंस को अपनाते हैं। अवॉइडेंस भी कुछ हद तक सही है, अगर प्रॉब्लम छोटी है तो आप अवॉइडेंस का यूज करके अपने प्रॉब्लम को, अपने stress को कम कर सकते हैं, लेकिन उससे क्या होगा, आप फ्यूचर में आपका कॉन्फिडेंस लेवल कम हो जाएगा और आप अपने प्रॉब्लम को, अपने stress को कम करने में सक्सेसफुल नहीं होंगे। दोस्तों, दूसरा जो तरीका है stress को कम करने का वो है सोशल सपोर्ट। सोशल सपोर्ट से नाम से ही मालूम है, यानी कि सामाजिक सपोर्ट, जो हमारे समाज के लोग हैं, यानी कि हमारे फैमिलीज़, हमारे फ्रेंड्स, हमारे घर के लोग, बाहर के लोग, जितने भी आसपास के आस पड़ोस के लोग, जितने भी लोग हैं, उनका सपोर्ट अगर अच्छा है, वो लोग अगर हमें किसी प्रॉब्लम को सॉल्व करने में हेल्प करते हैं तो हमारी जो स्ट्रेसफुल कंडीशन है वो अपने आप कम हो जाती है। सोशल सपोर्ट लोग बहुत कई तरह से कई तरह से कर सकते हैं। या तो आपकी कुछ हेल्प कर सकते हैं, आपको इमोशनली आपको टच कर सकते हैं, मतलब जैसे आपके साथ इमोशनली आपके साथ हैं, नहीं कोई बात नहीं है, चलो मैं तुम्हारे साथ हूँ, इस टाइप का लोग सोशली सपोर्ट कर सकते हैं। उसके बाद आता है प्लानफुल कोपिंग। प्लानफुल कोपिंग मतलब आपने आपके साथ कोई प्रॉब्लम आने वाली है, आपको पता है कि मेरे साथ ये प्रॉब्लम होगी। जैसे सपोज आपने किसी एंट्रेंस एंट्रेंस एग्ज़ाम की तैयारी की है और उसका एग्ज़ाम आने वाला है, तो उस एग्ज़ाम से रिलेटेड आपके अंदर एक स्ट्रेसफुल कंडीशन आ जाती है। तो उस स्ट्रेसफुल कंडीशन से बचने के लिए आपने एक प्लान बनाया कि मुझे ऐसे ऐसे पढ़ाई करनी है, ऐसे ऐसे तैयारी करनी है, और उस हिसाब से आप अपने प्रॉब्लम को, अपने बिहेवियर को ऑर्गेनाइज करके बिहेव कर रहे हैं और वैसा चल रहे हैं, वैसा काम कर रहे हैं। तो दोस्तों ये तरीके हैं जिनको अपना के हम अपने stress को थोड़ा सा कम कर सकते हैं और अपने प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। दोस्तों ये वीडियो अगर आपको पसंद आई है तो इसको लाइक ज़रूर कर देना और अपने फ्रेंड्स में शेयर ज़रूर कर देना अगर थोड़ी सी हेल्प आपकी हो पाई हो तो। दोस्तों अगर ये वीडियो अगर आप यहाँ तक देख चुके हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लो और बेल आइकन पे क्लिक ज़रूर कर लेना, ऐसी वीडियोज़ आपको यहाँ पे हमेशा मिलती रहेगी। और अगर आपका कोई कमेंट्स है, कोई सजेशन है या कोई और ऐसा टॉपिक है जो आप चाहते हो जिस पे मैं वीडियो बनाऊँ, तो आप नीचे कमेंट कर सकते हो या मुझे ईमेल कर सकते हो। ईमेल आईडी यहाँ नीचे दी हुई है। तब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। नमस्ते।